हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 19, 1 से 18 तक ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, वहाँ एक प्लेलिस्ट बना हुआ है Bihar daroga mains के नाम से, वहाँ आपको 1 से लेकर 18 तक के सारे सेट्स मिल जाएंगे Platform vol 2 बुक का। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, नल सरोवर बर्ड सेंचुरी कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुजरात में स्थित है नल सरोवर। गुजरात से एक और चीज़ याद रखिएगा, गिर राष्ट्रीय उद्यान भी गुजरात में स्थित है। ठीक है, अगर हम बात राजस्थान की करते हैं तो राजस्थान से याद रखिएगा रणथंभौर और कुल्लभगढ़। ठीक है, अगर हरियाणा की बात करते हैं तो हरियाणा से याद रखिएगा सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य और कलेश्वर, कलेश्वर झील अभ्यारण्य। केरल से याद रखिएगा साइलेंट वैली, पेरियार, ये सारे केरल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second. Question number second कह रहा है जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? तो जॉर्डन और इजराइल के मध्य है मृत सागर। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सब, हमारा सही आंसर होगा। मृत सागर से याद रखिएगा कि ये जो है खरे पानी की सबसे निचली झील इसे कहा जाता है मृत सागर को। ठीक है, मृत सागर जो है यह समुद्र तल से 440 मीटर नीचे दुनिया का सबसे निचला बिंदु कहा जाने वाला सागर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि बास्केटबॉल के खेल में कितनी खिलाड़ियां से एक टीम बनती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 5 खिलाड़ियां होती हैं बास्केटबॉल के एक टीम में। ठीक है, अगर हम 11 की बात करते हैं तो 11 किसमें किसमें होता है? हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट में 11, 6 से याद रखिएगा वॉलीबॉल और 8 से याद रखिएगा जिम्नास्टिक। 6 होता है वॉलीबॉल में, 8 जिम्नास्टिक में, 11 होगा हॉकी, फुटबॉल और क्रिकेट में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4। Question number 4 कह रहा है कि भारत में सबसे अधिकतम व्यय निम्नलिखित में से किसे आयात पर, किसके आयात पर किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, खनिज तेल के आयात पे सबसे ज्यादा अधिकतम व्यय किया जाता है भारत सरकार के द्वारा। लगभग लगभग कुल व्यय का 30% भाग जो है वो खनिज तेल पे किया जाता है। ठीक है, खनिज तेल से याद रखिएगा, खनिज तेल जो है वो अवसादी चट्टानों से प्राप्त होती है और एक खनिज तेल, तेल से रिलेटेड एक संगठन भी है, उसका नाम है ओपेक। ठीक है, ये तेल निर्यात देशों का एक संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5। Question number 5 कह रहा है याचिका जैसे कि परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण जारी किए जाते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उच्च न्यायालय के द्वारा। ये देखिए, ये रीट है, 5 तरह की रीट जारी होता है। अनुच्छेद 226 के अनुसार उच्च न्यायालय जारी करता है और अनुच्छेद 32 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय जो होता है वो 5 प्रकार के रीट जारी करता है। यहां से एक चीज और याद रखिएगा कि जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, इसी को भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय या संविधान का आत्मा भी कहा है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 6 कह रहा है कि पृथ्वी की धुरी है, तो पृथ्वी की जो धुरी है वो क्या है? झुकी हुई है। कितना? 23.5 डिग्री झुकी हुई है। ठीक है, वो अपने अक्ष पर 23.5 डिग्री झुकी हुई है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, यहां से एक और चीज याद रखिएगा कि जो इसका अक्ष है वो इसकी कक्षा के सापेक्ष में 66.5 डिग्री का कोण बनाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन एकमात्र सही है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पौधे अपनी पत्तियों में भोजन मंड संग्रहित करते हैं, ये बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी कठोर लकड़ी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा महोगनी। महोगनी जो है वो कठोर लड़की है, कठोर लकड़ी है। कठोर लकड़ी जो होती है उसी को इमारती भी बोला जाता है, इमारती लकड़ी भी कहा जाता है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि प्राथमिक रंग कौन कौन से हैं? तो लाल, हरा और नीला जो होता है वो प्राथमिक रंग कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और जो दो प्राथमिक रंग को मिलाने के बाद जो रंग बनता है उसको द्वितीय रंग बोलते हैं। जैसे लाल नीला को अगर आप मिला दीजिएगा तो मैजेंडा बन जाएगा, हरा नीला को मिला दीजिएगा तो पीकॉक नीला बन जाएगा, और लाल हरा को मिला दीजिएगा तो पीला बन जाएगा। तो ये जो मैजेंडा हो गया, पीकॉक नीला हो गया और पीला हो गया, ये सब क्या कहलाएगा? ये द्वितीयक रंग कहलाएगा। यहां से एक और चीज याद रखिएगा कि जो दो रंगों को जब मिला के श्वेत रंग प्राप्त होता है तब उसको एक दूसरे का पूरक रंग कहा जाता है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है फेरोमैग्नेटिक पदार्थ हैं जो, तो फेरोमैग्नेटिक पदार्थ वो होते हैं जो चुंबक से आकर्षित होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एज फॉर एग्जांपल अगर फेरोमेटिक फेरोमैग्नेटिक पदार्थ की बात करते हैं तो आयरन एग्जांपल है उसका सबसे अच्छा, निकेल, कोबाल्ट, ये सब क्या है? फेरोमैग्नेटिक सबस्टांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना महान कार्य था किसका? तो नालंदा विश्वविद्यालय की अगर हम बात करते हैं तो इसका स्थापना कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा करवाया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगर हम बात और ऑप्शंस की कर लेते हैं तो अशोक की बात करते हैं तो अशोक से जो याद रखने वाली बात है, अशोक से याद रखिएगा कि अशोक को पुराणों में अशोक वर्धन भी कहा गया है। ठीक है, एक और क्वेश्चन अशोक से पूछा जाता है कि राजा बनने से पहले अशोक क्या था? तो राजा बनने से पहले अवंती का राज्यपाल था अशोक। ठीक है, फिर आप बात करते हैं हर्षवर्धन की। हर्षवर्धन से याद रखिएगा कि हर्षवर्धन को भारत का अंतिम हिंदू सम्राट कहा गया है। ठीक है, हर्षवर्धन से एक और चीज याद रखिएगा, जो बाणभट्ट थे वो हर्षवर्धन के ही दरबारी कवि थे। ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय से याद रखिएगा कि इसको बनवाया तो कुमारगुप्त प्रथम ने था, लेकिन फिर बख्तियार खिलजी ने इसको नष्ट करवा दिया था। ठीक है, और कुमारगुप्त प्रथम इसकी स्थापना कब करवाया था? 436 एडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने जहां किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्युदंड दे दिया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Guru Arjan Dev को जहांगीर जो था वो मृत्युदंड दे दिया था। और ये जो गुरु अर्जुन देव थे वो सिखों के पांचवें गुरु थे। ठीक है, एक्चुअली हुआ क्या था कि जो राजकुमार खुसरो था उसको सहयोग दिए थे और उसे सहयोग देने के आरोप में जहांगीर ये कहा था कि तुम राज राजकुमार खुसरो का सहयोग दिए हो, और यही आरोप लगाते हुए सोलह सोलह सौ छह ईस्वी में जो जहांगीर जो था वो गुरु अर्जुन देव को मृत्युदंड दे दिया था। ठीक है, चलिए और ऑप्शंस को देख लेते हैं।
तो अगर हम बात पहले तो इन्हीं का बात कर लेते हैं गुरु अर्जुन देव के। गुरु अर्जुन देव की अगर हम बात करते हैं तो इनसे एक चीज़ याद रखिएगा कि इन्होंने अमृतसर जलाशय के मध्य में हरमिंदर साहब का निर्माण करवाया था, ठीक है। अब बात कर लेते हैं और ऑप्शंस की। गुरु हरिकिशन की अगर बात करते हैं तो ये सिखों के आठवें गुरु थे और इनकी मृत्यु हो गई थी चेचक से। ये भी याद रखिएगा, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि चेचक से किस सिख गुरु की मृत्यु हुई है, तो वो थे गुरु हरिकिशन, ठीक है। अगर हम बात गुरु तेज बहादुर की करते हैं तो गुरु तेज बहादुर जो थे वो सिखों के नौवें गुरु थे और इस्लाम स्वीकार नहीं करने के कारण औरंगजेब जो था वो इनको मरवा दिया था, ठीक है। अगर हम बात गुरु गोविंद सिंह की करते हैं तो गुरु गोविंद सिंह जो थे वो सिखों के दसवें गुरु थे और इनका जन्म कहाँ हुआ था? पटना साहिब में हुआ था और ये स्वयं को सच्चा पातशाह कहते थे, ठीक है। ये स्वयं को सच्चा पातशाह भी कहा था। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि पूना पैक्ट किस किस के मध्य हुआ था? तो पूना पैक्ट जो था वो गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंबेडकर और गांधी के बीच हुआ था। और कहाँ हुआ था? पुणे की यरवदा सेंट्रल जेल में हुआ था। कब? चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस की यह बात है, ठीक है। अब पूना पैक्ट के बाद हुआ क्या था ये देख लीजिए। पूना पैक्ट की अगर हम बात करते हैं तो पूना पैक्ट के द्वारा हिंदू दलितों के लिए अलग निर्वाचन देने की व्यवस्था को रद्द कर दिया गया था। लेकिन याद रखने वाली बात है कि पूना पैक्ट के द्वारा केंद्रीय विधायिका मंडल में दलितों को 11 परसेंट के स्थान पर 18 परसेंट तथा विधानसभाओं में इकहत्तर सदस्य के स्थान पर एक सौ सैंतालीस सदस्य देने का प्रावधान कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि वंदे मातरम के प्रथम संपादक थे, अंग्रेजी में ये लिखा हुआ है ब्रैकेट में, तो वंदे मातरम के अगर प्रथम संपादक की बात करते थे तब वो थे अरविंद घोष। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इसका जो प्रकाशन था वो 6 अगस्त 1906 को हुआ था, ठीक है। वंदे मातरम का जो प्रकाशन था वो सबसे पहले 6 अगस्त 1906 को आरंभ किया था। वंदे मातरम से एक और चीज याद रखिएगा, वंदे मातरम जो था वो सबसे पहले बारहवां कांग्रेस अधिवेशन जो कोलकाता में हुआ था, ठीक है, उसी अधिवेशन में गाया गया था, ठीक है। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता कौन किए थे? इस अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे रहीमतुल्ला सयानी के द्वारा किया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों के प्रावधान की संस्तुति निम्नलिखित में से किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्वर्ण सिंह समिति के, स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा किया गया था। देखिए अगर हम बात मौलिक कर्तव्य की करते हैं, मतलब मूल कर्तव्य की करते हैं, तो यह सरदार सिंह स्वर्ण सिंह समिति के प्रशंसा पर इसको संविधान में शामिल किया गया है, ठीक है। चौवालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 में हुआ था उसके तहत 10 मौलिक कर्तव्यों को संविधान में समावेश किया गया था, ठीक है। फिर और कहाँ किया गया था? भाग 4 के क में अनुच्छेद इक्यावन के क के तहत, ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में भाग चार के क में इक्यावन के क के तहत दस मौलिक कर्तव्यों को संविधान में समावेश किया गया था। और फिर जाके दो हज़ार दो में छियालीसवां एट्टी सिक्स संविधान संशोधन के द्वारा एक और मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया और अभी प्रेजेंट में हमारे ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जो कि रसिया से लिए गए हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि शून्य आधार वाला बजट सर्वप्रथम लागू हुआ। तो शून्य आधार, शून्य आधार वाला जो बजट था वो सर्वप्रथम संयुक्त राज्य अमेरिका में लागू हुआ था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये जो संयुक्त राज्य अमेरिका की बात अगर हम करते हैं तो संयुक्त राज्य अमेरिका के टेक्सास इंस्ट्रूमेंट के बजट निदेशक पीटर ए पायर ने 1970 में जीरो बजट प्रस्तुत किया था। ठीक है, जीरो बेस बजट से एक और चीज याद रखिएगा, इसको सनसेट बजट सिस्टम भी कहा जाता है। ठीक है, अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी फाइनेंशियल ईयर में केंद्र सरकार ने शून्य बजट प्रस्तुत पारित किया था। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि संसार में चाय का मुख्य उत्पादक देश कौन है? तो संसार में चाय का जो मुख्य उत्पादक देश है वो है चाइना। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चीन। अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में सबसे ज्यादा चाय प्रोड्यूसिंग स्टेट है असम। ठीक है, भारत की अगर हम बात करते हैं तो देखिए पहले नंबर पे है चाइना, दूसरे नंबर पे है इंडिया और तीसरे नंबर पे है केन्या चाय उत्पादन में। और भारत के अंदर पूछ लिया जाए तो असम है पहले नंबर पे। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि यूनानी चिकित्सक विज्ञान का जनक किसको माना जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हिपोक्रेटस को माना जाता है यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक। ठीक है, हिपोक्रेटस को ही चिकित्सा विज्ञान का जनक माना जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं father of medicine. Next question है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि क्रोना किस देश की करेंसी है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्वीडन की करेंसी को हम लोग बोलते हैं स्वीडिश क्रोना। स्वीडिश क्रोना बोलते हैं स्वीडन की करेंसी को। स्वीडन से एक चीज याद रखिएगा, स्वीडन जो है वो यूरोप का, यूरोप का एक कंट्री है और इसके कैपिटल का नाम है स्टॉकहोम। ठीक है, और ऑप्शंस की अगर हम बात कर लेते हैं तो स्पेन की राजधानी है मैड्रिड और यहाँ की करेंसी है यूरो। अगर हम बात इटली की कर लेते हैं तो इटली की राजधानी है रोम और यहाँ की करेंसी पहले थी लीरा, लेकिन अब हो गई है यूरो। ठीक है, अगर हम बात नीदरलैंड की कर लेते हैं तो नीदरलैंड का कैपिटल है एम्स्टर्डम और यहाँ की करेंसी है यूरो। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि वृंदावन गार्डन कहाँ स्थित है? तो वृंदावन गार्डन कर्नाटका मैसूर में स्थित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मैसूर। ठीक है, वृंदावन गार्डन से याद रखिएगा यह जो उद्यान है यह कावेरी नदी से बने कृष्णा सागर बांध के साथ सटा हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है किस राज्य के परिवहन विभाग ने चलो ऐप लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा असम। असम के परिवहन मंत्री के द्वारा चलो ऐप लॉन्च किया गया था। ठीक है, साथ ही साथ और कुछ याद रखिएगा, अगर हम बात बिहार की कर लेते हैं तो बिहार से याद रखिएगा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, जल जीवन हरियाली योजना और स्नातक प्रोत्साहन योजना, ये सब बिहार सरकार के द्वारा चलाया गया है। अगर हम बात यूपी की कर लेते हैं तो उत्तर प्रदेश से याद रखिएगा कन्या सुमंगला योजना, एक जिला एक उत्पाद योजना, दस्तक अभियान, ये सारा चीज यूपी सरकार के द्वारा चलाया गया है। उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा से याद रखिएगा सौर जल निधि योजना, कालिया योजना, जीवन संपर्क योजना, ये सारा उड़ीसा के द्वारा चलाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत आजाद हिंद की अंतकालीन सरकार अंतरिम सरकार के गठन को उद्घोषित किया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी सिंगापुर में। ठीक है, आजाद हिंद फौज की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो प्रथम डिवीजन की स्थापना थी वो कैप्टन मोहन सिंह ने सितंबर 1941 में किया था। फिर अक्टूबर 1943 में सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में आजाद हिंद सरकार की स्थापना कर इसमें एक तरह से नई जान फूंक दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि सबसे पहले हमारा राष्ट्रीय गान कब और कहाँ गया गाया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कलकत्ता में 27 दिसंबर 1911 को। ठीक है, ये कांग्रेस के अधिवेशन में अगर हम बात करते हैं तो कांग्रेस के अधिवेशन में जब इसको 1911 के कांग्रेस अधिवेशन में गाया गया था, जिसकी अध्यक्षता पंडित बिशन नारायण धर के द्वारा किया गया था। ठीक है, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। और अगर इसकी हम बात करते हैं राष्ट्रगान की, तो इसको हमारे संविधान सभा के द्वारा 24 जनवरी 1950 को स्वीकार कर लिया गया था। ठीक है, साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा कि रविन्द्रनाथ ठाकुर ने 1912 ईस्वी में तत्वबोधिनी में भारत भाग्य विधाता शीर्षक से इसको प्रकाशित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है कि भारत के संविधान में मौलिक अधिकार, तो भारत के जो संविधान में मौलिक अधिकार है वो मूल संविधान का ही हिस्सा है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो बिल्कुल सही है। ठीक है, ये हमें मूल संविधान से ही प्राप्त होता है, लेकिन याद रखिएगा कि मौलिक अधिकार जो है वो मूल संविधान में 7 था। ठीक है, लेकिन 44वां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से निकाल दिया गया और अनुच्छेद 300 के क के तहत उसको कानूनी अधिकार के रूप में परिवर्तित कर दिया गया या कानूनी अधिकार में उसे रख दिया गया। ठीक है, अभी अगर हम बात करते हैं तो हमारा जो मौलिक अधिकार है ये भाग 3 में अनुच्छेद 12 से 35 तक में इसका वर्णन है और ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो देखिए राज्य लोक की अगर बात कर रहा है तो राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति जो है वो राज्यपाल करते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। लेकिन याद रखिएगा नियुक्ति तो राज्यपाल करते हैं, परंतु हटाने का अधिकार राज्यपाल के पास नहीं होता है। ठीक है, अगर हम राज्य लोक सेवा आयोग की बात करते हैं तो इनका जो कार्यकाल है वो छह वर्ष या बासठ वर्ष, ठीक है, जो भी पहले हो जाए, छह वर्ष या फिर बासठ वर्ष की आयु जो पहले हो जाए उसमें ये रिटायर हो जाएंगे। अगर हम बात संघ लोक सेवा आयोग की करते हैं तो संघ लोक सेवा आयोग में होगा छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, ठीक है, और उनकी भी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, उनकी नियुक्ति, और राज्य लोक सेवा आयोग के राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, परंतु राज्यपाल उसे हटा नहीं सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है कि भारतीय गणतंत्र में किसी राज्य की सदस्यता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा राज्य की सदस्यता जो है वो अनिवार्य है, ठीक है। मतलब कहने का सिंपल सा मतलब है कि भारत में किसी भी राज्य को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनिवार्य है, ठीक है। आपने पढ़ा भी होगा अनुच्छेद वन, अनुच्छेद एक के तहत यही लिखा गया है कि भारत जो है वो राज्यों का संघ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven. Question number twenty seven कह रहा है कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष यूएसए के संविधान के समान है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार हम लोग लिए कहां से? अमेरिका से, अभी हम लोग पढ़े थे, ठीक है। साथ ही साथ अमेरिका की अगर हम बात करते हैं तो देखिए अमेरिका से याद रखिएगा मौलिक अधिकार लिया गया है, न्यायिक पुनर्वलोकन लिया गया है, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, राष्ट्रपति पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की हटाने की विधि और वित्तीय आपात, ये सारा चीज अमेरिका से लिया गया है, तो आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है कि कौन सी नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कावेरी नदी जो है वो दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है। लेकिन आपसे ये पूछ दे कि दक्षिणी गंगा किसको कहा जाता है, तब आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी। गोदावरी नदी को दक्षिणी गंगा या फिर इसको वृद्ध गंगा भी कहा जाता है, लेकिन दक्षिण भारत की गंगा कावेरी को कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty nine. Question number twenty nine कह रहा है कि भारत और बांग्लादेश की सीमा की कुल लंबाई किलोमीटर में कितनी है, तो देखिए भारत और सीमा बांग्लादेश की अगर बात करते हैं तो भारत और बांग्लादेश की सीमा की कुल लंबाई है चार हजार छियानवे किलोमीटर, जो कि भारत किसी देश के साथ सबसे ज्यादा सीमा बनाता है तो वो देश है बांग्लादेश, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए भारत कुल सात देशों से भारत कुल सात देशों के साथ सीमा शेयर करता है, जिसमें सबसे ज्यादा है बांग्लादेश चार हजार छियानवे किलोमीटर, दूसरे नंबर पे आता है चाइना तीन हजार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर, तीसरे नंबर पे आता है पाकिस्तान जो कि है तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर, ठीक है। फिर चौथे नंबर पे आ जाएगा नेपाल, पांचवें नंबर पे आ जाएगा म्यांमार, छठे नंबर पे आ जाएगा भूटान और सबसे कम जो सातवां नंबर है वो आ जाएगा अफगानिस्तान, इसके साथ सबसे कम और बांग्लादेश के साथ सबसे ज्यादा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि भारत में झूम कृषि किससे जुड़ी हुई है, तो देखिए झूम कृषि का सिंपल सा मतलब क्या होता है कि जब किसी क्षेत्रों में कृषि कार्य के लिए वन का वन को काट करके जला दिया जाता है और फिर उस पर कुछ टाइम तक खेती कर लिया जाता है और फिर जब बंजर होता है तो फिर वहाँ से लोग उठ के चले जाते हैं, दूसरे जगह खेती करते हैं, उसी को बोला जाता है झूम खेती या फिर उसको शिफ्टिंग एग्रीकल्चर बोला जाता है, मतलब यहाँ से वहाँ शिफ्ट होना। तो झूम जो खेती है वो मेनली जनजातीय आदिवासियों से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, ये मेनली आमतौर पर इसकी अगर बात करते हैं तो ये पर्वतीय क्षेत्रों में की जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कह रहा है कि मायोपिया का दूसरा नाम क्या है? तो मायोपिया का दूसरा नाम है शॉर्ट साइटनेस, जिसको हम लोग बोलते हैं समीप दृष्टि। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, मायोपिया में होता क्या है कि मायोपिया की स्थिति में वस्तु का जो प्रतिबिंब होता है वो रेटिना पर ना बनकर रेटिना से थोड़ा सा आगे बन जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि सुदूर फोटो चित्रण में प्रकाश की कौन सी किरणें प्रयोग में आती है? तो ये इंफ्रारेड आती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, इंफ्रारेड किरणें। अब रक्त किरणें की अगर हम बात करते हैं, मतलब इंफ्रारेड की बात करते हैं, तो इसकी तरंग दैर्ध्य क्या होती है? अधिक होती है। और अब रक्त किरणों का प्रयोग सिग्नल के यातायात में भी किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three. Question number thirty three की अगर बात करते हैं तो ये कह रहा है कि यदि तांबे के तार को दो, दोगुना बढ़ा दिया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होगा? तो जब तार को दोगुना बढ़ा देंगे तो उसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा? चार गुना हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। प्रतिरोध से याद रखिएगा, प्रतिरोध की मात्रा क्या होती है? ओम होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कह रहा है कि जब कोई दौड़ती हुई कार अचानक रुक जाती है तो यात्री आगे की ओर झुक जाता है। ठीक है, तो ये कौन सा नियम कहता है? ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, जिसको लॉ ऑफ इनर्शिया बोला जाता है, जड़त्व का नियम बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, गड़ी गति का जड़त्व। जनरली ये कहता क्या है कि कोई भी बॉडी अगर रेस्ट में है या कोई भी बॉडी अगर मोशन में है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहेगा या मोशन में ही रहना चाहेगा जब तक कि आप उस पर कोई बाहरी बल अप्लाई नहीं करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि पाराध्वनिक विमान ब्लैंक नामक एक प्रघाती तरंग पैदा करती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विद्युत रोधी तो इसका जो, जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ध्वनि बूम। ठीक है, तो पराध्वनिक विमान जो होता है वो ध्वनि बूम नामक एक प्रघाती तरंग पैदा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि जिन पदार्थों में अनंत विद्युत प्रतिरोध होता है उसको क्या कहते हैं? तो जिसका अनंत मतलब इन्फिनिटी विद्युत प्रतिरोध होगा उसको हम लोग विद्युत रोधी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कह रहा है कि दूरदर्शन चैनल की विशेषता है। तो दूरदर्शन चैनल की विशेषता है प्रेषित संकेत की आवृत्ति। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, दूरदर्शन का मतलब क्या होता है? दूरदर्शन का मतलब होता है दूर की वस्तुओं को सचित्रण देखना ही दूरदर्शन का अर्थ कहलाता है। ठीक है, दूरदर्शन देखने के लिए आयन मंडल की आवश्यकता होती है जो रेडियो संचार में सहयोग करती है।
क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है कि भोपाल गैस त्रासदी निम्नलिखित में से किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी? तो भोपाल गैस त्रासदी मिथाइल आइसोसाइनेट गैस के रिसाव के कारण हुआ था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, methyl isocyanate. ठीक है, ये हुआ कब था? 1984 में हुआ था। भोपाल की एक कंपनी थी, ठीक है, यूनियन कार्बाइड, उसी के में प्रबंधन की कमी के कारण ये गैस का रिसाव हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल है जो मूलतः कार्बनिक नहीं होता है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, जो H two S O four जिसको हम लोग बोलते हैं, वो मूलतः कार्बनिक नहीं होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सल्फ्यूरिक अम्ल। देखिए ना, फॉर्मूला अगर सबका आपको पता होगा तो आप खुद ब खुद पता चल जाएगा कि किसमें कार्बन नहीं है, वही मूलतः कार्बनिक नहीं होगा। तो सल्फ्यूरिक अम्ल जो होगा वो H two S O four कहा जाता है। सल्फ्यूरिक अम्ल से एक चीज याद रखिएगा, इसको ऑयल ऑफ विट्रॉल भी कहा जाता है। ठीक है, अगर और ऑप्शन की बात करते हैं तो लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल का फॉर्मूला क्या होता है? C three H six O three. Citric अम्ल की बात करते हैं तो साइट्रिक अम्ल का फॉर्मूला होता है C six H eight O seven और ऑक्जेलिक अम्ल का फॉर्मूला होगा C two H two O four. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है कि सकरा या मंड के किण्वन से क्या प्राप्त होता है। देखिए पहले तो बात कर लेते हैं किण्वन क्या होता है। तो किण्वन क्या है? किण्वन एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिकों को सूक्ष्म सजीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित किया जाता है। ठीक है, किण्वन से एक चीज याद रखिएगा, किण्वन में ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है, ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। और संकरा या मंड के किण्वन से क्या प्राप्त होता है? एथेनॉल प्राप्त होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को अलग किया जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है उधरपातन, सब्लिमेशन के द्वारा अलग किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि आयोडीन जो है वो क्या है, उधरपातज है, और पोटेशियम क्लोराइड जो है वो उधरपातन नहीं होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उधरपातन द्वारा। ठीक है, उधरपातन होता क्या है, जिसमें कोई ठोस सबस्टांस होता है, मतलब सॉलिड सबस्टांस जो होगा वो बिना लिक्विड स्टेट में गए हुए डायरेक्ट वेपर स्टेट में चला जाएगा, उसी को सब्लिमेशन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि साबुनीकरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा, तो साबुनीकरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा क्या होता है, साबुन को बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, देखिए दो साबुन होते हैं, एक होता है कड़ा साबुन, एक होता है मुलायम साबुन। तो साबुन वैसे साबुन जो उच्च बसीय अम्लों को सो, उच्च बसीय अम्लों के सोडियम लवण मतलब कास्टिक सोडा होते हैं, उसको कड़ा साबुन कहते हैं। कड़ा साबुन का प्रयोग हम लोग जनरली वॉशिंग में करते हैं, मतलब कपड़ा धोने में करते हैं। और जो मुलायम साबुन होता है, मतलब वैसे साबुन जो उच्च बसीय अम्लों के पोटासियम लवण मतलब कास्टिक पोटास होता है, उसको मुलायम साबुन कहते हैं। और मुलायम साबुन का प्रयोग जो होता है वो स्नान करने में किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि आर्सेनिक प्रदूषण से होता है, तो आर्सेनिक प्रदूषण से क्या होता है? ब्लैकफुट रोग होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ब्लैकफुट रोग। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा परिजीवी नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जू जो है वो परिजीवी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि माइकोप्लाज्मा जिस रोग से संबंध है वह निम्नलिखित में से किन अवयवों को प्रभावित करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा माइकोप्लाज्मा जो है वो श्वास संबंधित रोग से होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, श्वास संबंधी। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि एक चींटी किसके अस्तित्व के कारण हर दिशा में वस्तुओं को देख सकती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा संयुक्त आंखें, यानी ऑप्शन नंबर डी। देखिए चींटी की जो आंखें हैं वो संयुक्त आंखों की तरह कार्य करते हैं, इसके कारण उसकी जो आवर्धन क्षमता होती है वो अधिक हो जाती है। चींटी से याद रखिएगा, चींटी क्या है? एंथ्रोपोडा संघ का एक जीव है, आर्थ्रोपोडा का संघ का एक जीव है, और चींटी के काटने पर फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक अम्ल होता है, वो निकलता है। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि जीव मंडल सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य क्या है? तो जीव मंडल सुरक्षित क्षेत्र का जो उद्देश्य है वो वन उत्पादों पर प्रयोग और विकास भी है, कृषि उत्पादों पर भी प्रयोग और विकास है, और वन भूमि के बस और प्रा, प्राणी जात का परिरक्षण भी है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि आहार में आयोडीन की कमी से होता है, तो आहार में आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर है। रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी से और स्कर्वी होता है विटामिन सी की कमी से। ठीक है, और मोटापा जनरली जो होता है वो वसा का अधिक हमारे शरीर में अगर जमाव हो जाता है तो मोटापा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि ब्लड फ्लू के वायरस को किस रूप में जाना जाता है? तो ब्लड फ्लू के जो वायरस है उसको एच फाइव एन वन के रूप में जाना जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, H five N one. ठीक है, ब्लड फ्लू जनरली मुर्गों में फैलने वाली एक बीमारी है। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में परिवर्तन निहित है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन जो है वो निहित होता है प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस में। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि 1916 ईस्वी में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का संयुक्त अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लखनऊ में हुआ था। ठीक है, देखिए 1916 जो कि कांग्रेस का बत्तीसवां अधिवेशन था वो लखनऊ में हुआ था और जिसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजुमदार ने किया था, उसी में मुस्लिम लीग का संयुक्त अधिवेशन हुआ था। और ये अगर हम गरम दल नरम दल की बात करते हैं तो ये अलग, मतलब कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? 1907 में सूरत अधिवेशन में, ठीक है, जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी घोष के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का महत्वपूर्ण केंद्र नहीं था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आगरा जो था वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय का महत्वपूर्ण केंद्र नहीं था। ठीक है, कानपुर से याद रखिएगा, कानपुर का विद्रोह का नेतृत्व नाना साहब और तात्या टोपे के द्वारा किया गया था। झांसी से याद रखिएगा कि झांसी में विद्रोह का नेतृत्व लक्ष्मीबाई के द्वारा किया गया था और लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन उन्नीसवीं शताब्दी के भारत में सामाजिक सुधार आंदोलनों का अग्रगामी था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राजा राम मोहन राय थे। ठीक है, राजा राम मोहन राय से याद रखिएगा, इनको भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर कहा जाता है, अतीत और भविष्य का सेतु कहा जाता है, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक कहा जाता है, आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है और भारत का प्रथम आधुनिक पुरुष या युगदूत कहा जाता है। ठीक है, राजा राम मोहन से और याद रखिएगा, इन्होंने 1815 में आत्मीय सभा का स्थापना किया था, 1825 में वेदांत कॉलेज का स्थापना किया था और 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना इन्हों इनके द्वारा किया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि एलोरा में सुविख्यात कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कृष्ण प्रथम के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण जो था वो कृष्ण प्रथम के द्वारा करवाया गया था। दंती दुर्ग से याद रखिएगा, इन्होंने सात सौ बावन में राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। ठीक है, और राष्ट्रकूट वंश की बात करें तो इसकी राजधानी कहाँ थी? मानखेत में थी। ठीक है, अमोघ वर्ष प्रथम से याद रखिएगा, ये जैन धर्म मानने वाला था और इन्होंने एक कवि राजमार्ग लिखा था जो कन्नड़ भाषा का प्राचीनतम साहित्य है। ठीक है, और वस्त्रराज से याद रखिएगा, इसे गुर्जर प्रतिहार वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 55, क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि गुप्त युग का प्रवर्तक कौन थे? तो गुप्त युग का परिवर्तक जो थे वो श्री गुप्त थे। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, फिर याद अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं, घटोत्कच की बात करते हैं, ठीक है, तो ये गुप्त वंश का दूसरा शासक था, मतलब दूसरे नंबर वाले, श्री गुप्त के बाद वाले। चंद्रगुप्त प्रथम की अगर बात करते हैं तो चंद्रगुप्त प्रथम जो थे इनसे याद रखिएगा कि ये लिच्छवी के राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह किए थे और महाराजा धीराज की उपाधि धारण किया था। ठीक है, समुद्रगुप्त से याद रखिएगा, समुद्रगुप्त जो था वो भारत का नेपोलियन कहा जाता है और ये विष्णु का उपासक था। समुद्रगुप्त को कविराज भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोधी वंश की अगर हम बात करते हैं तो लोधी वंश का अंतिम शासक था इब्राहिम लोधी। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बहलोल लोधी की बात करते हैं तो ये लोधी वंश का संस्थापक था। ठीक है, इब्राहिम लोदी की अगर हम बात करते हैं तो इब्राहिम लोदी जो था वो पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर को परा इब्राहिम लोदी ने पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर को ने इसे पराजित किया था। ठीक है, इब्राहिम लोदी को पराजित कर दिया था बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई में। अगर हम बात सिकंदर लोदी की करते हैं तो सिकंदर लोदी से याद रखिएगा इन्होंने आगरा शहर की स्थापना की थी 1504 ईस्वी में और इन्होंने एक भूमि पैमाने के लिए गजे सिकंदरी पैमाना भी बनाया था। ठीक है, लोदी वंश की अगर बात कर लेते हैं, लोदी वंश जो था वो दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश था और इब्राहिम लोदी की बात करते हैं तो ये अंतिम सुल्तान भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कृष्णदेव राय। ठीक है, इन्होंने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी। इसे याद रखिएगा कृष्णदेव राव के दरबार में अष्ट दिग्गज रहते थे। अष्ट दिग्गज कहने का मतलब तेलुगु साहित्य के आठ आठ जो सर्वश्रेष्ठ कवि थे उन्हें ही अष्ट दिग्गज कहा जाता है। ठीक है, कृष्णदेव राव से याद रखिएगा कि इन्होंने आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह ये सब की उपाधि कृष्णदेव राव के द्वारा धारण की गई थी। कृष्णदेव राव से एक और चीज याद रखिएगा कि कृष्णदेव राव के दरबार में डोमिंग पयास पुर्तगाली यात्री आया था। ठीक है, अगर हम बात हरिहर की करते हैं तो हरिहर और बुक्का से याद रखिएगा इन्होंने ही 1336 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था। ठीक है, देवराव द्वितीय से याद रखिएगा कि देवराव द्वितीय को जगबेटकर कहा जाता है। जगबेटर का मतलब होता है हाथियों का शिकारी कहा जाता है देवराव द्वितीय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि आगरा नगर की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो आगरा नगर की स्थापना भी हम लोग देखे ही हैं कि आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी के द्वारा 1504 ईस्वी में किया गया था। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1504 में सिकंदर लोदी के द्वारा। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक से याद रखिएगा, फिरोज शाह तुगलक ने लगभग लगभग 300 नए नगरों की स्थापना की थी, जिसमें कुछ प्रमुख था फिरोजाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक एमबीटी से याद रखिएगा कि एमबीटी ही ऐसा शासक था कि जब इसकी मृत्यु हुई थी तो एक इतिहासकार का आप लोगों को नाम याद होगा बदायूनी। ठीक है, और वो इतिहासकार ने मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पे लिखा था कि फाइनली मतलब अंततः राजा को प्रजा से और प्रजा को राजा से मुक्ति मिल गई। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी से याद रखिएगा कि इसने सेना को नगद वेतन और अस्थायी सेना का नींव रखा था अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी से और याद रखिएगा कि अलाउद्दीन खिलजी ने घोड़ा दागने की प्रथा और सैनिकों का हुलिया लिखने का प्रथा भी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा चलाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 59। Question number 59 कह रहा है कि हर्षचरित निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हर्षचरित जो था वो हर्षचरित के लेखक कौन थे? बाणभट्ट। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, वाल्मीकि से याद रखिएगा, वाल्मीकि ऋषि को भारत का आदि कवि भी कहा जाता है। ठीक है, व्यास से याद रखिएगा, व्यास मुनि को महाभारत का मूल रचयिता माना जाता है और पुराणों के भी मूल रचयिता व्यास मुनि को ही माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि कोलंबस ने चौदह सौ बानवे ईस्वी में किस स्थान की खोज की थी? तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज की थी। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और क्रिस्टोफर कोलंबस जो था वो क्या था? बेसिन का निवासी था, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि यूरोप में चांदी का आयात मुख्य रूप से कहाँ से होता था? तो यूरोप में चांदी का मुख्यतः आयात मैक्सिको से होता था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अब विश्व में सर्वाधिक चांदी का उत्पादन भी मैक्सिको में ही होता है। ठीक है, अगर हम बात भारत की करते हैं तो भारत में सर्वाधिक चांदी का उत्पादन राजस्थान में होता है। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि दीन इलाही एक नया धर्म निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो दीन इलाही अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। दीन इलाही को तौहीद ए इलाही भी कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है अनिवासी भारतीय एनआर एनआरआई दिवस कब अंकित किया जाता है? तो एनआरआई दिवस 9 जनवरी को अंकित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और वर्ष 2020 की अगर हम बात करते हैं तो 2020 में प्रवासी भारतीय दिवस जो था उसका आयोजन न्यू दिल्ली में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है कि म्यांमार की राजधानी कौन सी है? तो म्यांमार की राजधानी है नेपैताब। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अगर हम म्यांमार की मुद्रा की बात करते हैं तो म्यांमार की मुद्रा है Myanmar kyat. Question number 65 कह रहा है कि डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय जो है वो जिनेवा में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इसकी स्थापना की बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो 1 जनवरी 1955 में हुआ है और इसके टोटल एक मेंबर कंट्री हैं और जो एक मेंबर कंट्री है वो है अफगानिस्तान। क्वेश्चन नंबर 63 का कह रहा है कि करगम कहाँ का लोक नृत्य है? तो करगम जो है वो कर्नाटक का लोक नृत्य है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए अगर हम बात भारत की करते हैं तो भारत में नृत्य की मुख्यतः दो शैलियां हैं, एक है शास्त्रीय नृत्य और दूसरा है लोक नृत्य। अगर हम शास्त्रीय नृत्य की बात करते हैं तो केरल का शास्त्रीय नृत्य क्या है? मोहिनीअट्टम या कथकली। तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है भरतनाट्यम और आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है कुचिपुड़ी। ठीक है, Question number 67, question number 67 कह रहा है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार दिए जाते हैं। तो द्रोणाचार्य जो पुरस्कार है वो खेल के मैदान में उत्कृष्ट प्रशिक्षकों को दिया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खेल के मैदान में उत्कृष्ट प्रशिक्षकों को दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार में एक गुरु द्रोणाचार्य की एक प्रतिमा मिलती है, एक प्रशस्ति पत्र मिलता है और 5 लाख रुपए नगद पुरस्कार प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है कि किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और 2 अक्टूबर को भारत में गांधी जयंती मनाया जाता है और 2 अक्टूबर को हमारे पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती भी मनाया जाता है। ठीक है, अगर हम बात 30 जनवरी की करते हैं तो 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है। 1 मई की बात करते हैं तो 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया जाता है। 24 अक्टूबर को बात करते हैं तो 24 अक्टूबर को यूएन डे मनाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है कि कुछ बहुकोशिकीय सजीव में जैसे राइजोपस, मशरूम और कुछ जीवाणु एस्परजिलियस इत्यादि प्रजनन किस प्रकार से होता है? तो इसका जो प्रजनन है वो बीजाणु से होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है कि सुंडा जलसंधि दो द्वीपों के बीच स्थित है, उनमें से एक जावा है और दूसरा द्वीप कौन है? तो सुंडा जलसंधि का जो दूसरा द्वीप है वो है सुमात्रा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कि उस अमेरिकी नागरिक आंदोलन कार्यकर्ता का नाम क्या है जिन्होंने प्रसिद्ध भाषण आई हैव ए ड्रीम दिया है? तो इसका जो सही नाम आंसर है वो है Martin Luther King junior, option number B. ठीक है, मार्टिन लूथर किंग जूनियर की बात करते हैं तो इन्होंने अमेरिका में नस्ल भेदभाव का तीव्र विरोध किया था। ये गांधीवादी विचारधारा से बहुत ज़्यादा प्रभावित है। ठीक है, अब्राहम लिंकन की बात करते हैं तो अब्राहम लिंकन दास प्रथा को अमेरिका में समाप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है कि एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 287 है तो इसकी संयोजकता क्या होगी? इसकी वैलेंसी पूछ रही है, पूछ रहा है तो 287 है तो इसकी वैलेंसी 1 हो जाएगी। ये एक इलेक्ट्रॉन किसी से ले लेगा और अपने ऑक्टेट जो है वो पूरा कर देगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वैलेंसी इसकी जो संयोजकता होगी वो 1 होगी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है ब्लैंक के कारण जड़ तथा तनों के घेरे गर्त में वृद्धि होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पार्श्व वियोजक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि दृढ़ ऊतक ब्लैंक से बना होता है। तो दृढ़ ऊतक जो है वो निर्जीव कोशिका से बना होता है। दृढ़ ऊतक यानी स्केलेनकाइमा। स्केलेनकाइमा होता क्या है? एक ऐसा ऊतक जिसकी जो सेल होती है वो मृत होती है, लंबी होती है, संकरी होती है तथा दोनों सिरों पर नुकीली होती है, उसको स्केलेनकाइमा बोला जाता है, दृढ़ ऊतक बोला जाता है। और दृढ़ ऊतक जो होता है वो निर्जीव कोशिका होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 75। Question number 75 कह रहा है प्रशांति सिंह निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बास्केटबॉल से संबंधित है। और ये पद्मश्री प्राप्त करने वाली प्रथम बास्केटबॉल की खिलाड़ी हैं। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि ब्लैक रॉक रेगिस्तान कहाँ स्थित है? तो ब्लैक रॉक जो रेगिस्तान है वो यूनाइटेड स्टेट में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे ब्लैक फॉरेस्ट, तब आंसर हो जाएगा जर्मनी। ब्लैक फॉरेस्ट जो है वो जर्मनी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि ब्राजील का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो ब्राजील का जो सबसे बड़ा शहर है वो है साओ पाउलो। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और साओ पाउलो से याद रखिएगा ये विश्व में कहवा की मंडी भी इसे कहा जाता है। साओ पाउलो को विश्व का कहवा का मंडी भी कहा जाता है। ब्राजील की अगर कैपिटल की बात करें तो ब्राजील का कैपिटल है ब्रासीलिया, ठीक है। और ब्राजील की मुद्रा है रियल, ठीक है। रियो डी, डी जेनेरियो से याद रखिएगा जो प्रथम जलवायु सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था वो रियो डी जेनेरियो में ही हुआ था। Question number 78, question number 78 कह रहा है कि किस प्रकार के ऊतक में एक समान कार्य करने वाली विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जटिल ऊतक में एक समान कार्य करने वाली विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। जटिल ऊतक मतलब दो या दो से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से बने ऊतक को जटिल अस्थायी ऊतक कहलाते हैं, ठीक है। इनका काम जनरली होता है जल, खनिज, लवण तथा खाद्य पदार्थों के पौधे के विभिन्न अंगों तक पहुंचाना होता है। जटिल ऊतक जनरली दो प्रकार का होता है, जिसको हम लोग एक को बोलते हैं जाइलम और दूसरा को बोलते हैं फ्लोएम। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 79। Question number 79 कह रहा है स्पाइरोगाइरा और प्लेनेरिया में ब्लैंक होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पुनर्जनन होता है। तो इसका सही आंसर होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि किसी पदार्थ पर ब्लैंक कार्य करने के बावजूद भी उसके आकार में परिवर्तन न होने का गुण कहलाता है। तो किसी पदार्थ पर बाह्य कार्य बल करने के बावजूद भी उसके आकार में परिवर्तन न हो तो उसका गुण क्या कहलाता है? दृढ़ता कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, बाह्य बल और दृढ़ता, ठीक है। तो ये था हमारा आज का जीएस का क्वेश्चन 1 से लेकर 80 तक। अब हम लोग आगे मैथ्स के भी क्वेश्चन का मैं थोड़ा ओवरव्यू आप लोगों को दे देता हूं ताकि आप लोग आराम से बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है कि एक विद्यार्थी को किसी संख्या का 3/2 भाग निकालने के लिए कहा गया था, ठीक है, लेकिन उसने उस संख्या का 3/2 से भाग दे दिया उस संख्या को, तो इससे उसका परिमाण सही उत्तर से 10 कम था। तो मान लीजिए कि वो जो संख्या है वो x है, ठीक है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि उसको 3/2 निकालने के लिए बोला गया था, तो 3/2 अगर आप x का निकालिएगा तो थ्री एक्स बाई टू हो जाएगा। लेकिन उस बच्चे ने क्या किया कि उस वो जो संख्या है मतलब x है उसको थ्री बाई टू से भाग दे दिया, ठीक है। और ये दोनों का जो परिमाण है वो क्या था, 10 कम था, तो इक्वल टू 10 लिख दीजिए। यहाँ से आप क्या कीजिए कि x की वैल्यू निकाल लीजिए। अगर आप यहाँ से x को सॉल्व, सॉल्व कीजिएगा तो x की जो वैल्यू आएगी वो 12 आ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है ऐसे जिस टाइप का भी क्वेश्चन देखिए आप टू इन्फिनेटिव लिखा रहेगा, जो नंबर दिया हुआ रहेगा उसको फैक्टर में तोड़ लीजिए, तो 2 और 3 फैक्टर में ये टूट जाएगा 6, तो जो बड़ा वाला फैक्टर होगा 3 वही आपका आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है कि पांच संख्याओं का औसत 10 है, कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि औसत 12 हो जाए। तो देखिए पांच संख्याओं का औसत 10 है यानी पांच संख्याओं का जो सम है वो 50 होगा, और कौन सी संख्या जोड़ी जाए मतलब संख्या हो जाएगा 6 की औसत हो जाएगा 12, यानी इनका सम हो जाएगा 72। तो 72 में से आप 50 माइनस कीजिएगा तब आंसर आ जाएगा 22, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है कि छह क्रमागत प्राकृत संख्याओं में से पहली तीन संख्याओं का योग 27 है, तो शेष तीन संख्याओं का योगफल कितना होगा। मान लीजिए जो क्रमागत संख्या है उसको x, x plus one, x plus two ऐसे कर करके x प्लस फाइव तक मान लीजिए। अब इसमें से x और x प्लस वन और x प्लस टू ये तीनों का सम दिया हुआ 27, तो यहाँ से सॉल्व कीजिएगा तो x की वैल्यू आ जाएगी 8, ठीक है। तब लास्ट वाला जो तीन था मतलब x plus three, x plus four और x प्लस फाइव, यहाँ सब पर 8 की वैल्यू रख दीजिए x की, फिर उसको सॉल्व कर लीजिएगा तब आंसर आ जाएगा 36। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है कि ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात क्रमशः चार अनुपात पाँच है। पाँच वर्ष बाद मान लीजिए ए और बी की आयु है फोर, फोर एक्स और फाइव एक्स, ठीक है, और पाँच वर्ष बाद मतलब दोनों में पाँच जोड़ दीजिए तब वो रेशियो बदल जाता है फाइव रेशियो सिक्स, ठीक है। ये इक्वेशन को सॉल्व कर दीजिए, यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी फाइव, मतलब a का वर्तमान आयु हो जाएगा बीस और b का वर्तमान आयु हो जाएगा पच्चीस। तो आपसे a की वर्तमान आयु पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है कि यदि 4 टू द पावर एक्स का अंडर रूट दस सौ चौबीस है तो एक्स, देखिए इसको आप ऐसे लिख सकते हैं is equal to one zero two four दिया हुआ है, ठीक है। इस 1024 को आप क्या लिख सकते हैं, 4 टू द पावर में 5 लिख सकते हैं, और इस इधर दिया हुआ है फोर एक्स और इसका अंडर रूट दिया हुआ है। क्या इसको आप ऐसा लिख सकते हैं फोर एक्स और इसके पावर में one by two is equal to four to the power में फाइव। अब इसको आप ऐसा लिख सकते हैं फोर के पावर में x by two is equal to four by five, तो एक्स बाई टू की यहाँ से वैल्यू आ जाएगी फाइव, यानी एक्स की वैल्यू आ जाएगी टेन। तो आपसे एक्स की वैल्यू ही पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है कि पी की वेतन आर की वेतन से 25% अधिक है, तो बी का वेतन ए का वेतन से कितना प्रतिशत कम होगा। तो इसको आराम से आप सॉल्व कर सकते हैं, 25 अपॉन में 100 प्लस 25 इंटू में 100। तो यहाँ से आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा 20%, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है कि एक वस्तु को 450 रुपये में बेचने पर दुकानदार को 25% की हानि होती है। मतलब देखिए 450 रुपये में बेचने पे मतलब ये 25% की हानि होती है, तो वो उसे कितना में बेचे कि 25% का लाभ हो जाए। तो देखिए इंटू में हंड्रेड बाई सेवेंटी फाइव, मतलब ये 75 की वैल्यू है, 100 की चाहिए, और फिर 100 और अपॉन 125, यहाँ से अगर आप सॉल्व कर दीजिएगा तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो 750 आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है कि A ratio B equal to seven ratio nine है, B ratio C equal to one ratio five है, तो ए बी सी। देखिए आपको करना कुछ नहीं है, आप यहाँ लिख दीजिए A B C. A ratio B दिया हुआ सेवन रेशियो नाइन लिख दीजिए, दूसरा दिया हुआ वन रेशियो फाइव, तो वन रेशियो फाइव लिख दीजिए, ठीक है। अब जो ब्लैंक जगह है उसके बगल वाले रेशियो से भर दीजिए। यहाँ ब्लैंक है 9, तो यहाँ ब्लैंक वाले बगल वाला है 9, तो 9 से भर दीजिए। यहाँ ब्लैंक है तो 1, तो यहाँ 1 से भर दीजिए। फिर दोनों को मल्टीप्लाइड कर दीजिए, seven ratio nine ratio forty five. अब इसको आप इसको सॉल्व कर दीजिए, अगर कट रहा है तो, और नहीं कट रहा है तो यही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे ये कट नहीं रहा है तो seven ratio nine ratio forty five हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है कि टीना और हीना ने क्रमशः रुपीज इतने और इतने के निवेश से साझेदारी से व्यापार, ये जनरली पार्टनरशिप का क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पूंजी का अनुपात अगर आपको निकालना होगा तो पहले वाले ने 2 वर्ष के बाद ये लाभ किया है, तो देखिए तो ये 2 वर्ष यानी इसमें आप 24 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ए रेशियो 45,000 इंटू में 24, तो इन दोनों का जो रेशियो आ जाएगा वो 2 रेशियो 3 आ जाएगा। और इतना का है तो इतना अपॉन में टू प्लस थ्री इंटू में थ्री कर दीजिए, तब आ जाएगा आपका थ्री थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड, और फिर इसमें 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तब आ जाएगा 90,000। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है कि लुप्त पद ज्ञात करें। ये जनरली क्या क्या है कि one plus four plus two, ये तीनों को ऐड कर दिया, 1 को 4 को 2 को, तो यहाँ हो जाएगा 7 और 7 का स्क्वायर लिख दिया 94। यहाँ 4 प्लस 2 प्लस 4 ऐड कर दिया 8, 8 का स्क्वायर लिख दिया 64। तो यहाँ 5, ये 169 जो है वो किसका है, 13 का स्क्वायर है, तो 5 प्लस 3 8 हो जाएगा, 8 13 में से 8 माइनस कर दीजिए तो यहाँ भी आ जाएगा 5। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Next question कह रहा है क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 सिलोलिज्म का क्वेश्चन है, सभी किताब कलम है। तो देखिए सभी किताब, किताब को अगर हम अंदर बना देते हैं, बुक ये अंदर हो जाएगा, और सब किताब जो है वो क्या है, पेन है, ठीक है। और फिर कह रहा है कोई कलम कॉपी नहीं है, तो कोई कलम जो है मतलब ये पेन जो है वो कॉपी नहीं है, तो यहाँ ब्लैंक बना दीजिए और यहाँ कॉपी बना दीजिए, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कुछ कलम किताब है। सभी कलम किताब है ये होगा ही नहीं, कोई कलम ना तो कलम है ना किताब, ये भी नहीं होगा, और कुछ कलम काफ़ी है ये भी नहीं होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है महिलाएं मैनेजर तथा वकील के संबंध का सही निरूपण कौन सा करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वकील है, महिलाएं भी हो सकती हैं उसमें से और महिलाएं कुछ मैनेजर भी हो सकती हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 को आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Question number 95 कह रहा है कि किसी लीप वर्ष में 1 जनवरी को मंगलवार हो तो उस वर्ष में कुल कितने बुधवार होंगे? ठीक है, तो देखिए लीप वर्ष में 1 जनवरी को अगर मंगलवार है तो उसका जो प्रथम बुधवार होगा वो 2 जनवरी को होगा। ठीक है, और उसके बाद 366 को अगर आप 7 से डिवाइड कीजिएगा तो बावन जो होता है उसमें पूर्ण सप्ताह होगा, तो बावन में आप एक प्लस कर दीजिए मतलब 53 होगा कुल बुधवार। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96। क्वेश्चन नंबर 96 देखिए एक सीरीज का क्वेश्चन है, इसमें दिखा हुआ है 6, फिर लिखा हुआ है 14 2 6 14 30 62। देखिए तो यहाँ किया कुछ नहीं है, यहाँ 6 लाने के लिए क्या किया है, 2 को 2 से मल्टीप्लाई करके 2 प्लस कर दिया तो 6 आ गया है, फिर 6 में 2 से मल्टीप्लाई करके 2 प्लस कर दिया तो 14 आ गया है, फिर 14 में 2 से मल्टीप्लाई करके 2 प्लस कर दिया तो 30 आ गया है, इसी तरह से सो ऑन। तो यहाँ 62 है तो 62 में 2 से मल्टीप्लाई करके 2 प्लस कर दीजिए तो 126 आएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 97। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है कि जेड बाई एक्स ए, ये जनरली है कुछ नहीं, यहाँ माइनस वन माइनस वन हो रहा है तीनों में, यहाँ प्लस वन प्लस वन हो रहा है, फिर माइनस वन माइनस वन हो रहा है। तो ऐसे अगर आप सॉल्व करते जाइएगा तो यहाँ जो आपका लेटर आएगा वो आ जाएगा डी एस आई। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। प्लस वन और माइनस वन का सीरीज है, कर सकते हैं आप आराम से। फिर है नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 98। क्वेश्चन नंबर 98 जो है वो क्या है, इसका जो सही सीक्वेंस होगा वो होगा ए बी सी, तीन तीन का सीक्वेंस है, उसके बाद बी सी ए, फिर सी ए बी और फिर ए बी सी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि इसमें से असंगत चुनना है, आपको दिया हुआ है अप्रैल, जून, जुलाई और सितंबर। ठीक है, तो देखिए इसमें 30 और 31 दिन का फंडा है, जुलाई में 31 दिन होता है और बाद बाकी सब महीनों में 30 दिन होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में भी क्या है, सब संख्याएं जो हैं, ठीक है, वो अभाज्य संख्याएं हैं और जो 63 है वो एक भाज्य संख्या है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है होगा। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ pdf आप लोग ग्रुप से डाउनलोड कर लीजिएगा और उसके बाद खुद से अटैम्प्ट कीजिएगा, उसके बाद ये वीडियो देखिएगा और आप लोगों का मार्क्स कितना आ रहा है ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching.